तो हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल SMII पे। आइए दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे एक और penny stocks की। आज हम बात करेंगे GG Engineering की। दोस्तों इसमें आज फिर बहुत ही बुलिश ट्रेंड है, पाँच परसेंट का अपर सर्कल लग गया है। ये स्टॉक 2.52 की प्राइस पे trade कर रहा है। सुबह से ही एक अच्छा मोमेंटम इसके चार्ट में दिख रहा है। यदि हम लास्ट वन वीक का चार्ट इसका देखें तो यहाँ पे भी एक बुलिश रिवर्सल हो गया है। गिरावट के बाद बॉटम फॉर्मेशन के बाद टू के राउंड इसने बॉटम फॉर्मेशन किया है, एक बहुत ही बुलिश रिवर्सल दिख रहा है। और वन मंथ में भी ये जो स्टॉक है शानदार ट्रेंड शो कर रहा है, अपने निवेशकों को मालामाल कर चुका है। और ये जो स्टॉक है लास्ट वन मंथ में डबल से भी ज़्यादा जो है वो ग्रोथ शो कर चुका है। तो पहले भी दोस्तों इस पे हमने कवरेज करके आपको बताया था कि इसकी वैल्यूएशन बहुत ही सही है। उस टाइम यदि हमारी कॉल पे किसी ने इसको बाई किया होता तो उसमें आज बहुत ही शानदार जो रिटर्न्स हैं मिल रहे हैं। तो आप देखेंगे करंटली क्या अब इस स्टॉक में निवेश करने का फ़ायदा हो सकता है, क्या अब इस स्टॉक में बाई करना चाहिए, सेल करना चाहिए या होल्ड करना चाहिए। तो वैल्यूएशन के हिसाब से देखेंगे दोस्तों, करंटली इसकी पीई मल्टीपल चेक कर लेते हैं, कंपनी के फंडामेंटल valuations का डाटा देख लेते हैं। तो नए आए हो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। कंपनी का मार्केट कैप देखो दोस्तों 211 करोड़ के राउंड है। पीई मल्टीपल्स अभी भी 24 के राउंड है, जबकि इंडस्ट्री की पीई रेशो देखो 63 के राउंड है। तो इंडस्ट्री के मुकाबले अभी भी ये जो स्टॉक है सस्ता है और डिस्काउंट पे मिल रहा है, मतलब अभी भी इस स्टॉक में ग्रोथ के चांसेस हैं। यही बड़ा कारण है कि आज इस स्टॉक में फिर अपर सर्किट लग चुका है। इसकी बुक वैल्यू पर शेयर की 1.40 की है, जबकि प्राइस टू बुक रेशो अब जो है 1.71 की बनती है। और कंपनी एक डेप्ट फ्री कंपनी है नियरली आप कह सकते हो, और इसकी आरओई परसेंटेज डबल डिजिट में दिख रही है, नियरली 10 टू 11 परसेंट है, अच्छी है, मतलब FUNDAMENTALS बहुत ही स्ट्रॉन्ग है और अभी भी वैल्यूएशन सही है, तो अभी भी इसमें ग्रोथ के चांसेस हैं, तो इसलिए आप इस स्टॉक पे जरूर फोकस कर सकते हो। यदि इसकी फाइनेंशियल रिपोर्ट देखें दोस्तों, लेटेस्ट क्वार्टरली नंबर्स देखें तो यहाँ पे बहुत ही शानदार ट्रेंड्स आए हैं। कंपनी के रेवेन्यू में ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी शानदार ग्रोथ दे, देखने को मिली है इन द सितंबर 23। और यदि इसका प्रॉफिट देखें तो प्रॉफिट भी बढ़ गया है, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी देख सकते हो सितंबर 22 के मुकाबले सितंबर 23 में, और जून के मुकाबले भी सितंबर 23 में कंपनी के प्रॉफिट में शानदार ग्रोथ देखने को मिली हुई है। मतलब स्टॉक एक multibagger stocks है और अभी भी इस स्टॉक में शानदार ट्रेंड्स देखने को मिल रहे हैं, तो इसलिए आप अकॉर्डिंगली इस स्टॉक में अपनी पोजीशन जो है वो कंटिन्यू कर सकते हो, क्योंकि लास्ट वन मंथ का चार्ट देखें तो ये स्टॉक 111% के रिटर्न जो है वो बना के अपने निवेशकों को दे चुका है in the last one month. तो देख सकते हो कितनी तेज़ी से ये स्टॉक भागा है, क्योंकि दोस्तों क्या होता है, जो स्टॉक फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग होते हैं और जिनकी आरओई परसेंटेज हाई होती है, उन स्टॉक को आप जो है लोअर वैल्यूएशन पे जो है पिक कर लो, तो फिर क्या होता है उनमें जो ग्रोथ के चांसेस हैं उनमें क्या होता है कि जो रिवर्सल के चांसेस हैं वो बढ़ जाते हैं, तो वहाँ पे आपका अच्छा पैसा बन सकता है। लेकिन कब चलेंगे ये तो कहना मुश्किल हो जाता है, लेकिन फिर भी आप क्या कर सकते हो, होल्ड कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो ये स्टॉक लॉन्ग टाइम के लिए कंसोलिडेशन में रहा। यहाँ पे देख सकते हो ये जो स्टॉक है वन से लेके वन पॉइंट ट्वेंटी के बीच में ही कंसोलिडेट करता रहा, लेकिन सडनली यहाँ पे इतनी तेज़ी से भागा, वन मंथ में ही इसने अपने निवेशकों का पैसा डबल कर दिया। तो एक मल्टी, अभी भी ये स्टॉक जो है डिस्काउंट पे है, आने वाले टाइम में इस स्टॉक में थ्री प्लस तक के टारगेट भी आ सकते हैं। तो इसलिए शॉर्ट टर्म में इस स्टॉक में आप थोड़ा अलर्ट रहें। यदि डिप में ये स्टॉक आपको मिलता है तो उस टाइम इस स्टॉक को आप बाई कर सकते हो, अकमुलेट कर सकते हो। सो thanks again, मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों नए आए हो तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करना मत भूलें और बेल आइकन का बटन भी दबा लें ताकि आने वाले सारे वीडियोस का जो नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक भी कर दें और आगे शेयर करना मत भूलें। सो thanks again, मिलेंगे एक नए investment आइडिया के साथ, एक नई वीडियो के साथ। Thanks again.